इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से लिए गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी। लुपिसुलिन M30 solution for injection 40 में मध्यवर्ती असर करने वाला और कम समय तक असर करने वाला insulin होता है। साथ में वे तेजी से और लगातार चीनी नियंत्रन सुनिश्चित करते हैं जो पूरे दिन रक्ट शरकरा के स्तर को नियंत्रत करने में मदद करता है। यह एक injection के रूप में दिया जाता है और आपका डॉक्टर या नज आपको इसे inject करने के सही तरीके से प्रशिक्षित करेंगे। रक्ट शरकरा के स्तर का प्रबंधन मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है। यदि आप स्तर को नियंत्रत कर सकते हैं तो आप मधुमे की किसी भी गंभीर जटिलता जैसे कि गुर्दी की क्षती, आखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं। उच्चित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी। आपका डॉक्टर या नज आपको इस दवा का उप्योग करने के तरीके के बारे में मार्ट दर्शन करेंगे। लुपिसुलिन M3 Solution for Injection 42 इंसुलिन पैयारियों का एक सयोजन है। इंसुलिन आइसोफिन-NPH और मानव इंसुलिन- घुलनशील इंसुलिन। इंसुलिन आइसोफेन एंपी एच में लंबे समय तक कारवाई होती है, जबकि मानव इंसुलिन घुलनशील इंसुलिन में तेजी से कारवाई शुरू होती है। साथ में वे मान स्पेशियों और वसा कोशिकाओं में चीनी के पुना ग्रहन की सुविधा और यकृत में चीनी के उतपादन को दबाने से तेजी से और लगातार चीनी नियंतरन सुनिश्चित करते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन अन आल पर सेट करें धन्यवाद